हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस चैनल Maurya Guru Academy में। आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं दोस्तों, मुख्यमंत्री लाडली योजना के तहत सभी लड़कियों को मिलेंगे पचपन हज़ार रुपये की राशि। जी हाँ दोस्तों, सभी लोगों ने सही सुना, पचपन हज़ार रुपये की राशि आप सभी के खाते में डायरेक्टली ट्रांसफ़र किए जाएंगे, जिसके तहत मुख्यमंत्री लाडली योजना के तहत आप लोगों आप लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं इस राशि को, कैसे आप लोगों को ये राशि मिलेगा, इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। आवेदन कैसे करना है, क्या क्या प्रोसेसेस होगी, क्या क्या इसका मापदंड होगा, सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो को देख रहे हैं तो हर स्टूडेंट के पास, हर लड़कियों के पास शेयर करिएगा इस वीडियो को, मतलब एक दूसरे के पास ज़रूर भेजिएगा। इससे क्या होगा कि उनको भी इसके बारे में पता लगेगा तो उनको भी इसका लाभ मिल सके। ठीक है, चलिए आवेदन कैसे करना है इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताता हूँ। जैसे कि देख सकते हैं मैसेज आया हुआ है मुख्यमंत्री लाडली योजना के तहत। दोस्तों मुख्यमंत्री लाडली योजना अब देश की बेटियों को मिलेंगे पढ़ाई से लेकर परवरिश तक आर्थिक रूप से मदद। दोस्तों सभी लोगों ने सही सुना। चलिए आप लोगों को कैसे इसका लाभ मिलेगा इस वीडियो में भी पूरा स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। जैसे कि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक कर दीजिएगा, सभी लड़कियों से गुजारिश है एक लाइक कर दीजिएगा। और इस वीडियो को दोस्तों अगर आप न्यू यूजर्स हैं, चाहते हैं हर तरह की सरकार की तरफ से अपडेट मिलती रहे, वीडियो प्रोवाइड होती रहे, नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, चैनल को लाल कलर का बटन दिख रहा होगा नीचे, उसको सब्सक्राइब करके क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन घंटी का बटन दिख रहा होगा उस पर भी टिक कर दीजिएगा, क्योंकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आपको बताता हूँ, कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानना बहुत ज़रूरी है। आप देश की बेटियों को भी अपने माता पिता का नाम रोशन करेगी। जी हाँ, दिल्ली सरकार ने दिल्ली सरकार ने दोस्तों लड़कियों की शिक्षा बढ़ावा देने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुख्यमंत्री लाडली योजना की शुरुआत की है। जैसा कि हमारे देश में अभी भी बेटे बेटियों में फ़र्क माना जाता है, इसी को लेकर दोस्तों मुख्यमंत्री सरकार ने, जो दिल्ली सरकार है, मुख्यमंत्री लाडली योजना की शुरुआत की है सभी लड़कियों के लिए, जो आसानी से इसके तहत वो आगे की शिक्षा प्राप्त कर सकें। ठीक है, चलिए आप लोगों को पूरा बताता हूँ कैसे आवेदन करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री जी की तरफ से क्या आदेश आया हुआ है। इस लाडली योजना के तहत बच्चियों को कुल मिलाकर राशि जो मिलेगी दोस्तों पैंतीस से छत्तीस हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आप लोगों ने, कुल मिलाकर पैंतीस से छत्तीस। लेकिन आप लोगों को जो पचपन हज़ार की राशि बताया मैंने, वो आपको जन्म से लेकर दोस्तों आप लोगों को पूरी मतलब आपकी शिक्षा तक पचपन हज़ार की राशि मिलेगी। ठीक है ना। अब आपके लिए इसके तहत बता दूँ कि अपने बैंक के कभी भी पैसे मतलब निकाल सकते हैं। इसके तहत आप अगर इसके तहत आवेदन करवा लेते हैं तो जो जो डॉक्यूमेंट लगेंगे अगर आप दे देते हैं, आवेदन करवा लेते हैं, तो दोस्तों आप कभी भी बैंक से अपने पैसे निकाल सकते हैं इस योजना के तहत। इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपका आवेदन फार्म भरना होगा। आवेदन फार्म भरने के लिए क्या पात्रता, क्या शर्त रखी गई है, इसके बारे में भी पूरी जानकारी देख लीजिएगा। पूरा बताएंगे इस वीडियो में आपको, पूरी स्टेप बाय स्टेप अपडेट दिखाएंगे क्या मैसेज आया हुआ है। सबसे पहले आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री लाडली योजना के तहत सबसे पहले मदद बेटियों के जन्म के समय मिलती है। जिन लड़कियों का सरकारी अस्पताल में जन्म होता है उन्हें उस वक्त ग्यारह हज़ार रुपये की राशि दी जाती है। देख सकते हैं ग्यारह हज़ार रुपये की राशि दी जाती है। आप लोग ये भी देख लीजिए, पूरे अपडेट दिए हुए, पूरा मैसेज दिया हुआ है। अगर कोई लड़की घर या किसी अन्य इलाके के अस्पताल में पैदा होती है तो वह लड़की वह लाडली योजना के तहत, ठीक है ना, दस हज़ार रुपये की राशि मिलती है। अगर किसी अन्य घर में या किसी अन्य अस्पताल में या सरकारी अस्पताल को छोड़ के, अगर सरकारी अस्पताल में होती है तो ग्यारह हज़ार रुपये की राशि मिलती है। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। आपको बता दूँ, इसके बाद जब बच्ची पढ़ने योग्य हो जाती हैं तो पहली कक्षा में दाखिल होने के लिए आप लोगों को पाँच हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। छठवीं कक्षा में आप लोगों को छठवीं और नौवीं या दसवीं, और देख सकते हैं आप लोगों को पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। जो छठवीं और नौवीं या दसवीं कक्षा में जब बच्चियाँ पढ़ती है तो देख सकते हैं, फिर बारहवीं कक्षा में तो पाँच पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं। आप लोगों को बता दूं कि योजना के तहत दी जा रही राशि बच्ची के अठारह साल होने के बाद तक। अब आइए जानते हैं सरकार ने इसके लिए क्या पात्रता रखी है। सारा कुछ आपको बता दूं कि ये सब राशि आप लोगों के खाते में डायरेक्टली ट्रांसफ़र किए जाते हैं, आप आसानी से निकाल के अपनी शिक्षा के लिए प्राप्त कर सकती हैं। लेकिन इसके लिए आप लोगों को आवेदन फॉर्म भरना पड़ेगा, ये बात मैंने पहले भी आपको बता दिया है। देख सकते हैं, आपको बता दूं कि यदि बच्ची ने स्कूल जाना शुरू कर दिया है तो स्कूल में प्रवेश के नब्बे दिन के भीतर आवेदन करना आवश्यक है। यदि लड़की का भी जन्म हुआ है तो एक वर्ष के भीतर कोई व्यक्ति लाडली योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदन कर सकता है। बच्ची के अठारह वर्ष की आयु तक उसके बैंक खाते में जमा राशि प्रबंध SBI life insurance company द्वारा किया जाता है। इस राशि अठारह साल पूरा होने तक दसवीं कक्षा की परीक्षा पास करने या बारहवीं कक्षा में प्रवेश के समय वापस लिया जाता है। दोस्तों आप लोगों को बता दिया जाए कि जितने भी आप देख रहे हैं सभी लोगों के से दरख्वास्त है कि इसका आवेदन करिए, आवेदन फॉर्म भरिए। लाडली योजना के तहत बच्चियों को कुल से पैंतीस से छत्तीस हज़ार रुपये की राशि मदद दी जाती है। लाडली योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक को दिल्ली का निवासी होना चाहिए, ठीक है ना। बच्ची के परिवार की सालाना आय एक लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मतलब परिवार की उनकी सालाना आय एक हज़ार रुपये से ज़्यादा, एक सॉरी दोस्तों एक लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इस योजना का लाभ एक परिवार के दो लड़कियों को मिलेगा, ठीक है ना, एक परिवार की दो बेटियों को मिल जाएगा। बच्ची जिस स्कूल में पढ़ती है उसे दिल्ली सरकार की मान्यता प्राप्त होनी चाहिए, मतलब दिल्ली सरकार के अंडर में ही स्कूल में पढ़नी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। आवेदन के दस्तावेज क्या क्या लगेंगे सभी को बता देता हूँ। माता पिता को दिल्ली में तीन साल से रहने का प्रमाण पत्र लगेगा। अगर आप दिल्ली के रहने वाले हैं, तीन साल अगर बिता चुके हैं तो उसका प्रमाण पत्र दे दीजिएगा आप लोगों को, मतलब जैसे कि अपना आईडी प्रूफ दे दीजिएगा, ठीक है। आईडी प्रूफ में अपना आधार कार्ड, पहचान पत्र, पैन कार्ड कुछ भी दे दीजिएगा। उसके बाद राशन कार्ड, बिजली पा बिजली पानी के बिल यदि आपके पास कोई भी होगा, राशन कार्ड होगा तो राशन कार्ड दे दीजिएगा, या कोई भी आपके पास डॉक्यूमेंट होगा दे दीजिएगा, वरना नहीं होगा तो भी चलेगा। आय प्रमाण पत्र आपका चले चाहेगा, बालिका का जन्म प्रमाण पत्र चाहिए, बच्ची के परिवार की तस्वीर चाहिए और आवेदक का जाति प्रमाण पत्र और आधार कार्ड, ठीक है। ये सब डॉक्यूमेंट लगेंगे। सारे डॉक्यूमेंट लेके आपको क्या करना होगा, इसके तहत लाडली योजना का लाभ लेने के लिए ऐसे करें आवेदन। आवेदन कैसे करना है इस वीडियो में पूरा बताता हूँ, चलिए जान लेते हैं।
आवेदन करने से पहले अब आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा सभी स्टूडेंट के पास, ठीक है। जो भी इच्छुक आवेदन अपने बेटियों के लिए इस योजना का लाभ प्राप्त करना चाहते हैं वह इस योजना के लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। आवेदन फॉर्म भरने के लिए आप भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई से संपर्क करें, ठीक है ना। भारतीय स्टेट बैंक से संपर्क करें, एसबीआई बैंक से, वहाँ आपको योजना का फॉर्म मिल जाएगा और जिस आप जिसे आप भरकर बैंक में ही जमा करना होगा। आप लोगों को इस बात का ध्यान रखिएगा। आप लोगों को लाडली योजना का फॉर्म मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोगों को ही जमा करना पड़ेगा। इसके अलावा सरकारी या मान्यता प्राप्त स्कूल एवं दिल्ली सरकार के सामाजिक कल्याण विभाग के कार्यालय से भी संपर्क करके विस्तृत जानकारी हासिल कर सकते हैं। मतलब अगर आपको इस वीडियो पे यकीन नहीं होगा तो आप, आप चाहें तो दोस्तों आसानी से आप चाहें तो कार्यालय या अपने नज़दीकी ब्लॉक में या अपने स्कूल में इसके बारे में भी पता कर सकते हैं। बिल्कुल ही रियल टू रियल है, ठीक है ना। आप लोगों को बता दूं मैं कि जितने भी एसबीआई, आप चाहें तो एसबीआई दिल्ली से दिल्ली के जितने भी निवासी हैं, आप चाहें तो अगर एसबीआई बैंक से संपर्क करके आसानी से इसका फॉर्म वहीं मिल जाएगा, भर के वहीं पर जमा कर दीजिएगा। भरने नहीं आता है तो वहाँ किसी भी आप आधिकारिक से पूछ सकते हैं भरने के बारे में, वो आपको बता देंगे। अगर फिर भी आपको नहीं आता तो आप हमसे मैसेज में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपको पूरा डिटेल में बता दूंगा अगली वीडियो में, ठीक है ना, कैसे आप भर सकते हैं। तो जी आप लोगों को कैसा लगा वीडियो, कैसा लगा ये आप लोगों को वीडियो जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। आएंगे नेक्स्ट वीडियो लेकर बहुत जल्द, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाएँ। अगली जो भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। सो धन्यवाद।